भारी बारिश का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। प्रदेश भर से भूस्खलन की खबरें लगातार सामने आ रही हैं। धारचूला के जुम्मा में भीषण भूस्खलन से सात घर जमींदोज हो गए। बताया जा रहा है कि छह लोगों के मलबे में दफन होने की खबर है। जानकारी के अनुसार आपदा नेपाल में बादल फटने से आई है। आपदा से अतिरिक्त मार्ग के साथ धारचूला तपोवन में एनएचपीसी के दो आवासीय परिसर काली नदी में समा गए हैं। फंसे हुए लोगों को निकालने के लिए बचाव कार्य जारी है। खतरे को देखते हुए प्रशासन ने किनारे बसे लोगों को घर छोड़कर सुरक्षित स्थान पर पहुँचने को कहा है। मौसम विभाग के अनुसार आज नैनीताल, पिथौरागढ़ ज़िले में कहीं कहीं तीव्र बौछार के साथ भारी बारिश का येलो अलर्ट है।